हलो एवरिवन। आज मैं ये दिखाने जा रही हैं कि जब भी हम कुछ भी बाइख करें, तो ऐसे लेबल होता है, तो ये है मेथी के कूरिये, जो उसको अचार में हम यूज करते हैं, ये राई के, जो मस्टर्ड के है, ये फेंड़्यू क्रिक के है, तो ये मैं क्या करती हूं कि इसको मैं ये कट कर लेती हूँ, ये कट करके फिर इसके अंदर रख देती हूँ, either you can keep it in lid, ये ठकन में भी रख सकते हो, और इसे रख सकते हो, तो ये मैंने देखो, फिर ये मैंने कट करके इसमें रखा है, फिर ये पापड का है, सोडा बाइकर, वो इसके अंदर रखा है फिर यह है रोक सोल्ट जो इसके अंदर में ने रखा है तो इसे गट करके इसके अंदर रख देना है तो आपको लिखने की जरूरत नहीं पड़ेगी और आपको याद रहेगा क्योंकि बहुत सारी वाइट होती है आइटम बहुत सारी येलो होती है और कभी-कभी हमें याद नहीं रहता तो ऐसे हमें ये सब लेबल करना है मैं बाहर भी आप बाहर भी चिटका सकते हो लेकिन ये इसके अंदर रखने से अब हम चेंज कर सकते हैं कभी ज्यादा कम हो तो तो ये सब लेबल वाला करना और ऐसे कट करके इसके अंदर रखते ना है और फिर ये सब प्लास्टिक रिसाइक्लिंग बेग में रखना है mix हुडा नहीं करना है सब सेपरेट करना है environment को बहुत protect करना है तो गीला, सुखा, प्लास्टिक ये सब रिसाइक्लिंग में जाएगा तो ये सब आप करना और have a nice day see you subscribe my youtube channel thank you for watching please like and do comment thank you